किसी खबर की सुरुवात जब हम करते हैं अमुमन तो कुछ ऐसी पंक्ति इजात करते हैं जो खबर पर सखीक बैठे आज भी हम एक खबर आपको दिखलाने जा रहे हैं तो खबर की सुरुवात करने से पहले दो पंक्ति जूर बोलना चाहेंगे कि बरसात फुवत रहित दिन और रतिया जैसे ऐसी ही पहत रहित सरसतिया आप सायद नहीं समझ पाए होंगे तो मैं आपको बता दू कि हम बात यह सरस्वतिया नदी की कर रहे हैं जो गढ़वा जिला मुख्याले से होकर गुज्रा करती है कहा जाता है कि नदी किनारे सभ्यता बिक्सित हुची सभ्यता बढ़ी लोग बढ़े लेकिन लोगों ने उस सभ्यता ने नदी तो पूरी तरह से संकुचित कर दिया आप अहम भी सरस्वतिया नदी के पास पड़े हैं अब देख सकते हैं वी बर्सात के मौशन में किस तरह अविलाल बेग पे यह सरस्वतिया नदी बह रही है लेकिन जब बर्सात नहीं होता है इस बार इस बैसित महामारी करोणा एकारां जो लग डाउन किया गया इसके चलते निशित परियावरन में बदलाव आया उसी का नतीजा है शुपरिनाम है इस बार बर्सात देखने को गड़वांगिला अमोमन यहां पर बर्सात नहीं हुआ करता है अना विरिश्ची वाला इलाका है गड़वाजिला बार बार सुखा पड़ता है इस बार हुई बारिश का ही असर चला है कि आप देख सकते हैं कि तरह चस्चेर नदी है यह वहीं नदी है जो यहां पर भले चवड़ा आपको देख रही हो आगे चलकर पूरी तरह से संकुचित हो गये हम एक बात में एक पंको इस कर दें कि पूरी तरह से आगे चलकर सहर में नाले का सवरुप ले लिए है कि लोगों नहीं उसे संकुछित कर दिया है इस तरह वहां प्रिलाहबाद में संगम में गंगा जमने जमना के भी सफवती बिलीन हो गई है ठीक उसी तरह गढ़वा जिला मुख्यालेश को कर गुजरने वाली सफवती नदी भी बिलीन होते जा रही है हमारे साथ कुछ लो लोगोम से प्रक्रदोल से करईयों 15 साल पहले इसका पात इस सित्रा कर जो देख रहे है इसी कुछ भीक कालने मिद्कु महोंने डयर बना रहा है पूरा चोड़ा था पूरा पानी आता होगा हां हां मैं 1987 में बहुत भ्यानक बहुड़ा था उसने सवत्या का बेख देख्टे बन रहा था यहां पर अज आज आ आज अल्ब्या है के नदी इसना तकी नव जवान गी है ते ते विए आज की देखा जाके नाले के रूप में तबीर हो चुका है। यहां तो यह ग्रामीन इलाका है, जब ग्रामीन इलाका में यह इस तरी बरी है, तो ऐसके बादे समय स्वेदार बेकार है। तो हम भी ग्रामीन चुद्ण आज दे दिख रहे हैं। कि आए दिन इस तरह से अवेद कभजा हमारे नदी को किया जा रहा है निशित रूप से कहा जा सकता है कि नाली के रूप में हम आगे देख सकते हैं और सबसे बड़ी बात है कि लगभग 10 से 12 किलिम्मट को दूरी लंबाई इस नदी का है जगा जगा पे बेवज़ा बांध बांध कर इस नदी को बरबात किया गया है आज बालू का एक पंस भी मिरे नदी नहीं मिल पा रहा है इसका मुख के कारणा जगा जगा बांध इससे किसी को कोई फायदा नहीं हो रहा है कोई शिचाई भी ने उच से हो पा रहा है पर्या वरन बचाएं, साप सफाइकर नदी को बचाएं, इस तरह के बात पह जाते हैं परसासन दोरा सरकार दोरा, इतना अमल होता दिखता है अपर परसासन के नदी कुछ भी नहीं, परसासनी दिश्टिकों से देखा जाए तो मतलब कुछ यहां किधर नजरे नहीं है खासक अब ही किसी परसासन का सरकार का राजयता का कोई ध्यान नहीं है अभी के सासनकाल में जब से सरकार बनी है तो हम पर लग रहा है कि अब बरशाचार चरम पर हम लोग देखते आ रहे हैं नदी का जो बेग अभी देखते आ नदी है कि अमेले बटा सकते हैं मने देखने से अब जो हम लोग वे देखने से लाएं यह धिकनि सानक मतलब अच्छा लग रहा है लोगडाउं का अफर है अगर लोगडान में गाड़ियां नहीं होता गाडियां चलते रहती परहवरांदूशी मोठेशी होते सब्सक्राइब देखने के बाद आज पहली बार देखने के मिल रहा है यहां के लोगों को कि सासोतिया नदी में पानी इस तरह विरल बे के साथ बाहर ही है वह इसका मतलब यह कहा जाए कि 87 का जो काल था उसमें पर्यावरण उतना पर्दूसित नहीं था उसके बाद का जो काल खंड गुजराथ लेकिन जब यह लोकडाउन हुआ वाइरस करोना वाइरस के करण तो पर्यावरण के जो बदलाव आया उसी का सुपरिनाम है कि मानसुन समय से पहले आया है और इस तरह का बरसात लगतार यहां पर बरस्ते हुए देखा जा रहा है और दूसरी होरा में यह कहना चाहेंगे कि आप या तो सरकार के नुमाइंदे हों या परसासनी का धिकारी हों जो अपने जबान से यह कहते नहीं ठकते कि नदियों को बचाना है परेवरान का सरक्षन अफसन मर्धन करना है और जो बात जबान से कहते हैं वो जमीन पर उसे सरजमीन पर अमली जामा पहना है ताकि आपके हां की एक जो नदी है ससोतिया वो बिलीन होने से बच सके आपको तो स्रंजन बिल्दास नीउट कढ़वा